आज बनाएंगे चावल की एकदम नई रेसिपी एकदम नए स्टाइल से और ये रेसिपी एकदम नहीं भी है तो इस रेसिपी को तयार करने के लिए लगबग हमने एक गिलास चावल ले लिए हैं लेकिन उससे पहले एक धनिये की चटनी को तयार करना होगा इसके लिए हमने एक कटोरी धनिया, तीन से चार कटीवी मिर्ची, कुछ हद्रग, कुछ लस्टन, थोड़ी सी शिमला मिर्च, आधा कटा वटा माटर, थोड़ा सा पानी, थोड़ा सा नमक, और थोड़ी सी काली मिर्च डालके हमने एक चटनी को तयार कर लेना होगा तो ये चटनी तयार हो चुकी है, तो दोस्तों जो हमने एक गिला चावल लिये थे, उन चावलों को फटा-फट से 3-4 बार ये अच्छे से धो लीजिए, चावल बड़ा खिला खिला बने, इसलिए हमने बासमती चावल लिया है और 3-4 बार धोने के बाद इसको लगबख 10 मि हमने भिगो के भी छोड़ा है वहीं दूसरी तरफ एक कढ़ाई ले ले लेते हैं और उसमें थोड़ा सा ओयल डाल लीजिए साथ ही में थोड़े सी जीरा डाल लीजिए जीरे के साथ हम इसमें डालेंगे एक छोटी इलाईची साथ ही में काली मिर्च और लॉंग चार- दो मीडियम साइस प्यास जो है वो पतले पतले चौप करके रखे हुए है उन्हों ओनियन को डाल देंगे जैसे ही थोड़ा सा भून जाए तो चलिए प्यास डाल देते हैं प्यास के साथ साथ दोस्तों हमने कुछ अन्ने चीज़े ठेर सारी वेजिज डाली है जो घर पे इजिली मिल जाती है हमने डाले हैं फ्रेंच बीन्स हमने डाले हैं मटर मटर के साथ साथ अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से आलू आलू आपको ऑप्शनल है पसंद हो तो ही डालिएगा ना पसंद हो तो मत डालिएगा आलू के साथ अगर आप चाहे तो पर्ता घोबी या फिर बंद घोवी ढाल सकते हैं हमने तो नहीं डाली है लेकिन हमने थोड़ी सी शिमला मिर्च डाल दी है शिमला मिर्च मुझे बहुत जाता पसंद है हलका सा गुमाने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा गाजर डाल रहा हूँ गाजर भी आप्शनल है आपको पसंद तो डाल दीजीगा इन सारी वेजिटेबल्स को अच्छे से भून लीजिए साथ ही में भूनने के इनके हम थोड़ा एक टमाटर भी बड़ा काटा हुआ चौप करके रखाए लेकिन उससे पहले जो भी हमने चटनी तयार करी थी उस चटनी को डाल लिया है अच्छे से गुमा लीजिए और इस चटनी के स्वाद में ये सारी चीजें हलके से तेल में भूनने दीजिए इससे बहुत अच्छी खुश्बू आ जाएगी धनिये की इस सारे मिश्रन में और इसको ढख के थोड़ी देर पका लीजिए और अगर आपको ढखने की ज़रुत नहीं लग रही तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं अब जो चावल हमने तयार करें थे विगो के रखे थे 10 मिनट ले एक साइड में पतीला ले लिया उसमें थोड़ा ओइल डाल के ये सारे के सारे चावल उसमें हम डाल रहे हैं ये देखिए अब आपको क्या करना है इन्हें चावलों में डाल लेना है एक गिलास चावल से तो दो गिलास पानी तो हम दो गिलास पानी डाल रहे हैं और यहीं इस सब्जी में फटा-फट से अब हम डाल लेते हैं टमाटर के साथ यह सारा मिशन अच्छे से पकता रहेगा तो एक तरफ हमारे चावल जो है वो तयार हो रहे हैं एक तरफ यह जो हमारी वेजी है यह तयार हो रही है अब इसमें समय आ चुका है मसाले डालने का यह लगभग सारी चीज़े पक चुकी हैं तो सबसे पहले हम इसमें डाल लेते हैं नमक, स्वाद अनुसार, काली मिर्च, लाल मिर्च, हल्दी ऑप्शनल है चावलों को पीला करना चाहते हैं तो हल्दी डाल सकते हैं थोड़ा धन के अच्छे से पकाएंगे तो यह सारी वेज़ी टेबल आपकी पके तयार हो जाएंगी तो चलिए इसको एक से दो मिनिट ले हम ढख लेते हैं और यह डाल लेते हैं तो लगभग हमारी वेज़ी जो है वो तयार सी लग रही हैं तो चलिए दोस्तों अब हम क्या करेंगे हम हम लेंगे साइड को हम अपने अब मेन गैस पे लियाए हैं कुकर जिसमें हमारे चावल उबल रहे थे तो अब आदे जैसे ही पानी उठ जाए हम अपनी वेजिस को इसमें डाल लेंगे सारी की सारी वेजिटेबल्स को यह देखिए और उसके बाद इसे पकने देंगे अब ही आपको कुकर को बंद नहीं करना है इसको इसमें अच्छे से बॉइल होने दीजिए इसके मसाले में इसके धनिये की खुश्बू खड़े मसालों की खुश्बू वेजिटेबल्स की खुश्बू सारी की सारी चावल में आने दीजिए आप इसको ऐस से ही थोड़ी दे बॉइल करते रहें और एक दम एंड में जब पानी 90-80 परसंट उठ जाए तब हम सीटी दिलाएंगे वो भी सिर्फ दो ज्यादा सीटिया नहीं दिलानी क्योंकि पानी मैक्सिम हमारा उठ चुका होगा और चावल पक चुके होंगे तो आप देख सकते हैं दोस्तों अब बस ह हम इसको सीटी दिलाएंगे फटा-फट से तो चलिए यह सीटी दिलाके कुछ ऐसे चावल हमारे को तयार हो गई है दोस्तों मस्त मिक्स वेजिटेबल विर्यानी धनिये की चटनी वाली और धनिये की जो खुश्बूश में से आ रही है दोस्तों मेरा दिल मेरा मन सब कुछ मोलिया है इस विर्यानी ने मैं तो नहीं रुप पारा हूँ इत्ती जादा यमी लग रही है मेरा बन कर रहा है बस मैं इस पर टूट पड़ूँ आपको कैसी लगी यह रेसिपी मुझे जरूर बताईएगा दोस्तों हमारे इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि अच्छी और स्वादिश विर्यानी हर कोई बना सके और खा सके और जरूर ट्राई करके बताईगा मुझे मालूम है जो भी इसे ट्राई करेगा वो इसका दिवाना जरूर हो जाएगा थोड़े से काजू के शाद गार्निश करेंगे बस समय आ गया है इसे फटा-फट से ख और जदा फानी मैं चलता हूँ आप और अपने परिवार का ख्या लखें